तो आज जो रेसिपी बनने जा रही है ना, वो इतनी लाजवाब है और व्रत वाली है कि और बिल्कुल व्रत, अगर आप किसी को आप टिफ़िन देना चाहते हैं, उसका फास्ट है तो आप इसको टिफ़िन में भी रख सकते हैं, या घर में आप सिर्फ एक प्लेट ये बना लीजिए और उसको दे दीजिए, उसका पेट भर जाएगा। बस ये चटनी भी ज़रूर बना लीजिएगा बना लीजिएगा क्योंकि दोनों का बेस्ट कॉम्बिनेशन है।
हरे कृष्णा, स्वागत है मेरे चैनल Bitti's Kitchen में। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं ये रेसिपी बनाना, जो कि आप गपा गप खाते चले जाएंगे, दूसरी चीज़ बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में गिवन है, फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम के, तो आप मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं।
तो यहाँ पर हमने आलू ले ली थी, ये बॉयल आलू थी, इसको ज़्यादा मैश ही नहीं करना, मीन्स कि सिर्फ एक सीटी आने दिया है बस, और जब तक प्रेशर नहीं निकल गया फिर उसके बाद हमने इसको ओपन करके फिर ठंडे होने दिया है अच्छे से और फिर उसको छील लिया है।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो ये लगभग आलू जो है वो तीन चार आलू होंगी बड़ी साइज़ में अगर देखा जाए। मैंने दो बड़ी आलू और छोटी छोटी मैंने पाँच ली हुई है। अब उसके बाद यहाँ पर मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च मैंने ली, इसको मैं चॉप कर लूँगी, या तो आप इसका फाइन पेस्ट बना लीजिए जो आप करना चाहते हैं, क्योंकि बिल्कुल फाइन होना चाहिए जिससे कि ये प्रॉपरली जो है मिक्सचर में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब उसके बाद हम यहाँ पर देखिए अच्छे से हो गया, इसको हम एक अलग उसमें निकाल लेंगे। और यहाँ पर हमने हाफ कप आप देख रहे हैं ये है मूंगफली, कच्ची मूंगफली। इसको हम क्या करेंगे, ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसमें कोई घी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लीजिए, वो भी बिल्कुल धीमी आँच में, सिर्फ और सिर्फ धीमी आँच में। बाद में आप देखेंगे कि अभी आप वो वहाँ पर ड्राई रोस्ट हो रहा है तो तब मैंने क्या किया, ये Kuttu ka Aata है, तो यहाँ पर मैंने जो है हाफ कप प्लस दो चम्मच और मैंने यहाँ पर लिया हुआ था, लेकिन हाफ कप में हो जाएगा क्योंकि मेरा थोड़ा सा बच भी गया था। तो हाफ कप सिर्फ आपको Kuttu ka Aata लेना है। इसमें थोड़ा सा नमक मैंने डाला, Sendha namak, और उसके बाद थोड़ा सा काली मिर्च क्रश करके मैंने डाल दिया था इसमें। और फिर उसके बाद इसका एक बैटर हम बना लेंगे। तो बैटर जो है वो थिक बैटर बनाना है यहाँ पर ज़्यादा आपको, जिससे कि क्योंकि हम अभी इसमें क्या करेंगे आप देखेंगे तो इसका थिक बैटर होना चाहिए। मैंने हाफ कप और प्लस दो तीन चम्मच हमने पानी का इसमें यूज़ किया हुआ है। इसको अच्छे से फेंट लिया। फिर हम थोड़ी देर इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। जब तक हम मूंगफली हम ग्राइंड करते हैं, आगे कर रहे हैं, तब तक ये जो है रेस्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं मूंगफली हम इस तरह से बिल्कुल धीमी आँच में हमने लगभग जो है दो मिनट तक इस तरह से इसको रोस्ट होने दिया है। तो ये आप देखेंगे तो वो छिलका छोड़ने लगेगी और पट पट की आवाज़ आने लगेगी। It means कि हो गया है। आप फ्लेम को ऑफ कर दीजिए। बिल्कुल बहुत ज़्यादा आपको इसको ब्राउन नहीं करना, कुछ नहीं करना, ठंडा होने दीजिए। उसका एक आपको पाउडर बना लेना है ग्राइंडर में। अब यहाँ पर आलूओं को हमने मैश कर लिया, बहुत अच्छे से मैश कर लीजिएगा। इसमें जो अदरक और मिर्ची का जो हमने चॉप किया था वो हमने यहाँ पर डाल दिया है, और उसके बाद ऊपर से Sendha namak और काली मिर्च हमने डाल दिया है। तो नमक और जो काली मिर्च है वो अगर आपको थोड़ा सा तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप जो है काली मिर्च ज़्यादा कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पर बाद में थोड़ी सी काली मिर्च और बढ़ाई, और यहाँ पर हरी धनिया तो भर भर के डालिएगा। हरी धनिया का एक अलग ही स्वाद होता है और व्रत में आप खाएं तो और भी बढ़िया लगता है। तो यहाँ पर आप ना भुना जीरा डालना चाहते हैं तो वो भी डाल, डाल लीजिए, लेकिन मैंने यहाँ पर बिल्कुल सिंपल वे में बता बनाया है। और आप यहाँ पर यकीन करिए, ये देखिए बिल्कुल मैंने फाइन जो है पाउडर बना लिया है इसको, मूंगफली का, इसको इसमें डाल दिया मैंने। अब इसको भी मैं अच्छे से इसमें मिक्स कर लूँगी। बहुत अच्छे से हर चीज़ मिक्स हो जानी चाहिए, इतना मीन्स कि कहीं भी कम ज़्यादा ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नमक और जो काली मिर्च बची थी ना वो भी मैंने डाल दिया क्योंकि मुझे कम लग रहा था। तो इसको मैंने यहाँ पर डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये सिंपल सा बन के तैयार होगा ना, लेकिन इतना गजब लगेगा, मैं आपको एक बार ट्राई करना तो बनता है। अब यहाँ पर आधा नींबू था, उसको मैंने जो है इसमें निचोड़ के डाल दिया है, तो जिससे कि बीए हट जाए, इसलिए मैंने छन्नी का यूज़ किया हुआ है। तो सिर्फ आधा नींबू यहाँ पर डाला, उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, बहुत बढ़िया बन के तैयार होगा, मैं सच बता रही हूँ। इसके साथ मैंने चटनी बनाई हुई, वो वाली चटनी मैंने बहुत बार बनाई हुई, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको दिखाई नहीं है। अदरक, सॉरी अदरक नहीं, मीन्स की धनिया की चटनी है, धनिया थोड़ी सी ले लीजिए और थोड़ी सी आप पुदीना ले लीजिए और फिर उसके बाद थोड़ा सा दही ले लीजिए, उसमें Sendha namak डाल दीजिए और बहुत अच्छे से वो चटनी को ग्राइंड कर लीजिए, बहुत अच्छी लगती है। तो ऐसी चटनी ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पर हम छोटे छोटे बॉल्स इसके बना लेंगे, आप देख सकते हैं बॉल का साइज़ जो मीन्स की आधी रोटी के बराबर, जो आप एक रोटी का लेते हैं ना तो उसे आधी कर लीजिएगा, उतने छोटे छोटे साइज़ के बॉल्स बना लेने, सभी उसके बना लेने हैं। अब वहाँ पर बैटर जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है, बिल्कुल अपने उसमें आ चुका है। आपको थोड़ा सा अगर लग रहा है तो एक दो चम्मच पानी आप और ऐड कर सकते हैं, लेकिन बैटर आप देख रहे हैं कितना थिक है, इतना ही थिक बैटर होना चाहिए, जैसे कि batata vada का होता है बैटर बेसन वाला, उस तरह से होना चाहिए। यकीन मानिए बहुत इसमें फ्राई करने की ज़रूरत ही नहीं है, बिल्कुल भी फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है और बस बहुत गजब विद लेस मतलब घी में बनेगा, लेकिन बिल्कुल एक चम्मच घी में बन के तैयार हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच। आप देख सकते हैं ये एक चम्मच घी है, इसमें और भी बच भी जाएगा। अब हम यहाँ पर जो है वो उस ब्रश से हम ऐसे कर लेंगे, इसमें सभी हम उसमें लगा लेंगे, अप्पा मेकर है ये, इसमें हम लगा लेंगे और फिर उसके बाद इसको हम प्लेस कर देंगे सारे। लेकिन कैसे प्लेस करते हैं वो भी आप देखिए, हम कितने अच्छे से इसको कोट करते हैं। एक बार आप इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपको लग रहा है ये इतना सिंपल सा है, लेकिन यकीन मानिए बहुत गजब है, बहुत गजब। और वो चटनी ज़रूर बना लीजिएगा, चटनी के साथ और भी गजब लगेगा। पूरी एक किसी आप पर्सन को देंगे ना वो पूरी एक प्लेट खा जाएगा। अब उसके बाद देखिए इसमें मैंने डिप किया अच्छे से, चम्मच की हेल्प से उसको मैंने निकाला, एक्स्ट्रा जो है वो मैंने स्ट्रेन कर दिया इस तरह से थोड़ा सा टिल्ट करके, और फिर उसके इसमें मैंने सारे जो है वो प्लेस कर दिए इस तरह से। और अब मैं कवर करके रख दूंगी, लगभग दो मिनट के लिए कवर करके रखूँगी, दो तीन मिनट के लिए। उसके बाद देखिए ऊपर की जो स्किन है ना वो ड्राई हो जाएगी, तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा सा और मैं ऐसे घी लगा दूंगी। बस एक चम्मच का घी मैंने यूज़ किया हुआ है, बस एक चम्मच। और ब्रश की हेल्प से ना बहुत अच्छे से इसमें बहुत कम ऑयल में घी में ये अच्छे से पक जा हो जाते हैं, ब्रश में कम लगता है। अब हम इसको फिर से हम थोड़ी देर हम इसको पलट देंगे अब पूरा, और फिर उसके बाद फिर हम दो तीन मिनट हम इसको कुक करेंगे। फिर उसके बाद हम फिर इसको पलट देंगे जब तक कि एक अच्छा सा सुनहरा सा कलर ना आ जाए, थोड़ा सा डार्क ब्राउनिश कलर ना आ जाए। उससे क्या होगा कि ऊपर की लेयर बढ़िया क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाएगी और अंदर सॉफ्ट सॉफ्ट बहुत ही गजब लगेगा। एक बार तो ट्राई करना बनता है। और मैं बताऊँ इसको बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत जल्दी, और सबको ये आलू किसको नहीं पसंद होता। और ये इसमें आपने जो Kuttu ka Aata यूज़ किया ना, आपको लगेगा ही नहीं Kuttu ka Aata है, मीन्स कि कोई और टेस्ट आने ही नहीं वाला है कि कुछ अलग सा आपको ये लगे, तो बहुत गजब लगने वाला हो। बस इस तरह से अलट पलट करके हमने इसको कुक कर लिया। ये देखिए इस तरह से कलर इसका आ गया, आप देख सकते हो। अब हमने इसको निकाल लिया और जो बाकी बचे हुए थे वो हम अब इसमें डालेंगे। तो इस तरह से हमने पूरे घर वालों के लिए बना लिया था। हमने तो जो है व्रत में नहीं, लेकिन कोई अगर जैसे पूरे व्रत रह रहा है तो वो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकता है। तो हमने तो ऐसे ही टी टाइम में मतलब जब शाम का चार बजे हमने इसको इस तरह से बनाया था और इसमें जो है थोड़ा सा हमने जो मिर्च है वो घी में फ्राई करके इस तरह से रख दी और ये देखिए ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से इतनी सॉफ्ट है। तो ज़रूर से ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। कैसी लगी, आप कहाँ से देख रहे हैं, आप मुझे ज़रूर कॉमेंट करके बताइएगा। तो बस बाय बाय, टेक केयर।